Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर की। आपको पता है, अगर आप रेगुलर व्यूअर हैं तो जब अजरबैजान और आर्मेनिया का वॉर हो रहा था तब हमने क्लियर कट आपको बार बार यही कह रहे थे कि भाई फ्यूचर जो वॉरफेयर है वो इलेक्ट्रॉनिक है। और आज की डेट में और जैसे ही बड़ी बड़ी कंट्रीज जब लड़ाइयाँ लड़ती हैं तो ग्राउंड ट्रूप्स कम बल्कि वही मिसाइल्स, सीधे सीधे ड्रोन्स और सीधे हवाई जहाज। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो फाइटर प्लेन्स हैं, किसी भी तरीके से जो टेक्नोलॉजी है, लेकिन जरा सोचिए कि किस चीज का जमाना है, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर। तो यहाँ पे क्या चीज चाहिए सामने वाले की मिसाइल्स को रोकने के लिए? आपके रडार सिस्टम जबरदस्त होने चाहिए, साथ के साथ आपका डिफेंस सिस्टम जबरदस्त होना चाहिए। तो डिफेंस सेक्टर पे बहुत फोकस है। आपको ऐसा लग रहा होगा इस लड़ाई से सबसे बड़ा फायदा किसको होने वाला है? जी हाँ, वन एंड ओनली यूएसए यानी कि अमेरिका, और साथ में होगा फायदा रशिया को भी, और साथ में फायदा होगा फ्रांस, टर्की। ये बहुत बड़े बड़े डिफेंस। टर्की का नाम मैं इसलिए लेता हूं क्योंकि टर्की के ड्रोन्स जो हैं वो काफी लाइमलाइट में आ चुके हैं, तो इसीलिए टर्की भी चाहता है ऐसी लड़ाइयां हो, हमारे वेपन्स यूज हो, उनका प्रचार हो, प्रसार हो, तभी तो बिजनेस बढ़ेगा। ये लड़ाइयां ऐसी नहीं लड़ी जाती, इनके ऊपर बहुत बड़ी बिजनेस मैं कहूँगा अपॉर्चुनिटी देखते हैं सब, अदरवाइज किसको क्या फायदा लड़ने का, सब शांति बना के रह सकते हैं। लेकिन नहीं, जहां पे बिजनेस है, जहां पे प्रॉफिटेबिलिटी है, वहां पे इंसानियत को आप देख रहे हो कि किस तरीके से कुचल दिया जा रहा है। डिफेंस सेगमेंट एक छोटा सा, कोई छोटा मोटा बिजनेस नहीं, देखिए बहुत बड़ा बड़ा बड़ा। अगर आप देखोगे तो कई कंट्रीज की इकोनॉमी, रशिया की इकोनॉमी का बहुत बड़ा फैक्टर है, अमेरिका की इकोनॉमी का बहुत बड़ा फैक्टर है यही डिफेंस। कई को डिफेंस की सर्विसेज देना, कईयों को डिफेंस के इक्विपमेंट्स देना, यही चीज है। कुछ भी फ्री में नहीं है, कुछ भी आप सोचो कि मदद की जा रही है, नहीं, सबका अपना इंटरेस्ट छुपा हुआ है इस लड़ाई में। तो चलिए डिटेल में बात करते हैं, और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस सेक्शन के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक करके। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी कि बेल, चौवन हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, उधार मुक्त कंपनी। लेकिन ये कंपनी हमारी जब भी डिफेंस की बात आती है ना, ये हमारे रडार में आती है। क्यों? ये पीएसयू जरूर है, लेकिन इतनी जबरदस्त प्रॉफिटेबिलिटी वाली पीएसयू बहुत कम है। आप देख सकते हो रिवेन्यू कहां से कहां गया है, लेकिन मेरी एक्सपेक्टेशन इस स्टॉक से बहुत आगे की है। आप प्रॉफिटेबिलिटी को देखिए, देखिए ऐसे प्रॉफिटेबिलिटी वाले स्टॉक जो पीएसयू सेगमेंट में है, आगे अगर ये कुछ हिस्सा मार्केट में बेचने की भी बात करें तो भाई कहाँ जाएंगे, ये देखिए जरा सोचिए। यहाँ पे ऑलरेडी अगर मैं सरकार की हिस्सेदारी की बात करूं, यानी कि प्रमोटर होल्डिंग की बात करूं, वो इक्यावन परसेंट की है बेल, लेकिन ये स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस वाला स्टॉक है। ये स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस वाला स्टॉक जो है, जरा तसल्ली से देखिए और समझिए। मैं आपको पता है क्यों कह रहा हूं इसको, तसल्ली से देखिए और समझिए। ये देख रहे हो, ये इंटीग्रेटेड Electronic Warfare सिस्टम, मैं इसीलिए इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर की बात कर रहा था। Safeguarding sea and air space. आज की डेट में अगर यूक्रेन को देखोगे ना आप, तो क्या हो रहा है, ये कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि हमारे एयर स्पेस को क्लोज कर दो, इसको सेफ कर दो। क्यों? क्योंकि भाई धड़ाधड़ धड़ाधड़ मिसाइल्स, धड़ाधड़ धड़ाधड़ फाइटर प्लेन सब यहीं गिर रहे हैं। कहीं कीव पे गिर रहे हैं तो कोई खारकीव पे गिर रहे हैं। और यहाँ तक कि ये मत पूछिए कौन सी सिटी, कौन सी सिटी छोड़ी है रशिया ने यूक्रेन की। यहाँ तक कि स्टार्टिंग में लवीव जो कि बिल्कुल बॉर्डर पे है पोलैंड के, वहां तक बिल्कुल मिसाइल्स पे दागे जा रहे हैं। देखिए, ये आप सोच रहे होंगे कि भाई हम रशिया की तरफ है या यूक्रेन की तरफ, नहीं जी, ये सब एक ही हैं, ये सब मिले हुए हैं। आपको रशिया और अमेरिका लगते होंगे दुश्मन, लेकिन दोनों का बिजनेस ऑब्जेक्टिव है एक, डिफेंस के इक्विपमेंट बेचना। समझ रहे इस पार्ट को? जब होगी लड़ाई तभी तो जरूरत महसूस होगी किस चीज की, डिफेंस के इक्विपमेंट की। तभी तो लोग पैसा खर्च करने को तैयार होंगे किस पे, डिफेंस सेक्टर पे। तो समझिए ये सब क्रिएशन है इंसान की। ये देखिए जरा आप कहाँ गया, देखिए कहाँ किस बात की सिचुएशन। 2014 में क्रीमिया लिया, उसके बाद अब ये क्रीमिया के अगल बगल का पूरा क्षेत्र जो है, चाहे मैं कहूँगा ये एरिया थोड़ा सा एक आध पोर्ट चाहे ओडेसा छोड़ दे, अदरवाइज ये सब अब होने वाला है एक नया देश, या फिर होगा ये सब रशिया ही रशिया। तो चलिए देखते हैं डिटेल में, बाकी सब कुछ तो ठीक है, लेकिन हम अपने स्टॉक को देखते हैं जो कि है Bharat electronics limited. Bharat electronics limited, जैसे कि मैंने आपको कहा कि ये स्टॉक स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस वाला स्टॉक है। जरा देखिए ये इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम, चाहे आप रडार सिस्टम, ये सब काम है इसका। इवन अभी इलेक्शन के रिजल्ट आ रहे हैं तो ये electronic voting machine, VVPAT machines सब यही करता है। कौन? भारत इलेक्ट्रॉनिक्स। जरा देखिए किस तरीके से, इवन मैं कहूंगा आपको ये लग रहा होगा यार इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर की बार बार बात आती है, चाहे सर्विलेंस की बात करो, नाइट कैमराज की बात करो, तो बड़े बड़े पीएसयू के, मैं कहूंगा आर्मी के ऑर्डर्स इसको मिलते हैं। ये देखिए जरा अलग अलग तरीके के रडार सिस्टम और स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस वाला स्टॉक है। देखिए हल्के में मत लीजिए, स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस मैं आपको क्यों बार बार ये कह रहा हूं। देखिए इवन वेदर फोरकास्टिंग के ऊपर भी देखिए बिल्कुल आपको, मुझे इसीलिए ये स्टॉक ना अंडर वैल्यूड लगता है। जिस हिसाब से इसके डिटेल्स है, इसकी चीज़ें हैं यहाँ पे, उस हिसाब से काफ़ी अंडर वैल्यूड लगता है। लेकिन जैसे जैसे वॉर आती है और सामने इस तरीके की लड़ाइयाँ बीच में होती हैं तो फिर इसकी वैल्यू फिर बढ़ जाती है।
आपको यार क्या बात कर रहे हो, आप देखिए जरा इस स्टॉक को, अगर आप पी रेशियो देखोगे तो ये बहुत ही कम आपको देखने को मिल रहा होगा, अंडर वैल्यूड आपको लग रहा होगा। मैं फिर से रिपीट करूंगा कि जैसे जैसे वॉर आता है कहीं पे भी तो ये स्टॉक फिर से आ जाता है रडार पे। रडार पे तो आ जाता है, लेकिन ये खुद ही रडार पे काम करता है भाई। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट, अब बताइए इंपॉर्टेंट है कि नहीं ये स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस स्टॉक की। लेकिन जब स्टॉक को आप देखोगे, जैसा कि मैंने आपको कहा ऑलरेडी जबरदस्त तरीके से बेल हम इसको स्टार्टिंग में हंड्रेड रुपीज के लेवल पे जब ये करेक्शन रिजॉल्व हो रही थी इस सीरीज में आपके लिए लेके आए थे बिल्कुल, उसके बाद ये ऑलमोस्ट एक राउंड का रन हमको दे चुका है बढ़िया। लेकिन ये स्टॉक यहाँ नहीं रुकने वाला। अगर मैं यहाँ पे लॉग चार्ट लगा दूं, इससे मुझे काफ़ी उम्मीदें हैं। आपको कम उम्मीद हो सकती है, लेकिन मुझे काफ़ी उम्मीदें हैं इस स्टॉक से। मैं 200 पे इसको नहीं देखना चाहता, मैं इस स्टॉक को अभी 500 पे देखना चाहता हूं। क्यों? क्योंकि आप खुद सोचिए, और आगे आने वाले टाइम पे बहुत पैसा मिलेगा इस कंपनी को। कहाँ से मिलेगा? सरकार से मिलेगा, देना पड़ेगा। कैसे? भाई चीज़ों की ज़रूरत है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, काम कर रही है। इवन अगर प्राइवेट सेक्टर भी यहाँ पे इसके साथ लग जाता है तो वही रेवेन्यू और बढ़ता हुआ आपको देखने को मिलेगा। प्रॉफिटेबिलिटी अब इंडिया भी एक्सपोर्ट करता है। रडार की बात करो या ब्रह्मोस की बात करो, डिफेंस एक्सपोर्ट इंडिया का भी अगला टारगेट है, क्योंकि ऐसे ही बड़ा देश अगर बनना है तो डिफेंस एक्सपोर्ट बड़ा टारगेट है। ये वीकली चार्ट है किस चीज का? बेल का। जरा सा एक लाइन ड्रॉ करते हैं इन एरियाज में, आप देखोगे, मैं आपको क्यों ये कह रहा हूं, देखिए तसल्ली से देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। ये वो लेवल है, ये वो लेवल है जहां पे ऑल टाइम हाई था 2018 का, देख रहे हो। अब, अब ये लेवल पार होके हमारा यही लेवल जो है बेस बन रहा है। तो अगली रैली की तैयारी बिल्कुल चल रही है और फिलहाल मेरा स्टॉप लॉस यहीं पे रहने वाला है, डीप वाला, इससे ज़्यादा नहीं। अगर चीज़ें बिगड़ती हैं तो निकलना ही बेहतर है, बट अभी चीज़ें अंडर कंट्रोल है। जैसी ये रैली आएगी तो मैंने कहा नहीं ये स्टॉक अभी यही नहीं, आने वाले 4-5 सालों में असली धमाका यहाँ पे करने वाला है। जरा देखिए, जरा समझिए, अभी तो रैली स्टार्ट हुई है। Bharat electronics limited strategic importance, मैं फिर से रिपीट करूंगा इन चीजों को। ये क्या है? Strategic importance, make in India का जो है इंडिजिनस। अभी आप सोच रहे होंगे ना इंडिजिनस की बात होती है कि भाई यही तो मेन इंपॉर्टेंट। देखिए अभी जो रशिया यूक्रेन के टाइम पे जो सैंक्शंस लगे इस तरीके से, मान लो लड़ाई के टाइम पे इस तरीके से सैंक्शंस लगते हैं तो कि, किस तरह कैसे काम चलेगा। तो इसीलिए इंडिया भी चाहता है कि जब लड़ाई के टाइम पे रन टाइम पे चीज़ें चाहिए होती हैं। अब देखिए यूक्रेन के सारे Defence system, air defence system, radars maximum ध्वस्त कर दिए गए हैं, निस्तो नाबूद कर दिए गए हैं। लेकिन अगर यहाँ पे इंडिया की बात होती तो रातों रात और बनाओ भाई, और बनाओ भाई, मतलब अपना उस टाइम पे जब चीज जरूरत है उस टाइम पे बना सकता है। तो इसके लिए इंडिया के अंदर ही बने तो बढ़िया है, है कि नहीं है? तो इसीलिए इंडिया का जो मेक इन इंडिया, जो आत्मनिर्भर भारत, खास करके डिफेंस सेगमेंट में, इसीलिए फोकस है। समझ रहे हो, जब लड़ाई का टाइम होता है तो कोई साथ नहीं देता। ऑल्दो हाँ, रशिया ने इकहत्तर में बहुत साथ दिया, इसीलिए आज इंडिया भी मैं कहूँगा कि हाँ, उसके जो चीज़ें यूएन में जहाँ पे वोटिंग की बात होती है एब्सटेन करता है। हाँ, पुराना एक पुराना क्या, अभी भी डिफेंस पार्टनर है, बहुत बड़ा डिफेंस पार्टनर है, चाहे ब्रह्मोस मिसाइल की बात करो, चाहे आ, मैं कहूँगा कि एस फोर हंड्रेड की बात करो, चाहे आप बात करो यहाँ पे फाइटर जेट्स की बात करो, चाहे सबमरीन्स की बात करो, सब सब कुछ बहुत बहुत सारी चीज़ें रशिया सपोर्ट करता है। सपोर्ट क्या है, business opportunity, again same thing, support क्या, बिजनेस, उसका बिजनेस मोटिव है। बट बिजनेस मोटिव के साथ साथ जब जरूरत होती है, जैसे पाकिस्तान, अमेरिका पाकिस्तान के फेवर में था ninety one, ninety seven, seventy one की लड़ाई में, तो वो सिचुएशन आप देखिए जरा, देखिए समझिए। तो इसीलिए आजकल की डेट में जब यूएन में एब्सटेन कर रहा है इंडिया, भाई ठीक है, हर तरफ एक न्यूट्रल मैं कहूँगा स्टेट जो है बनाए हुए है, क्योंकि इंडिया का ऑलरेडी बहुत इंपॉर्टेंट जो स्टार्टिंग में ही एक स्टैंड ले लिया था, नाम यानी कि नॉन अलाइंड मूवमेंट, वो बहुत इंपॉर्टेंट स्टैंड। तो चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। तो उम्मीद करता हूँ कि डिफेंस सेक्टर की अहमियत आपको इस लड़ाई के टाइम पे जरूर समझ में आ रही होगी। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you, thank you for watching the video.